हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सबका स्वागत है हमारे YouTube channel the New Heaven Classes में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के द्वारा एक विज्ञप्ति जारी की गई है और उस विज्ञप्ति में क्या-क्या लिखा गया है उसके बारे में बात करेंगे। दोस्तों, अगर आप एक प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। इस वीडियो में बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी दी गई है और आप सभी विद्यार्थियों को जो तैयारी कर रहे हैं समीक्षा अधिकारी की, उनके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी। तो आइए देखते हैं इस विज्ञप्ति में क्या कहा गया है। अभ्यर्थीगण को ये बताया जाता है कि आयोग द्वारा समीक्षा अधिकारी व सहायक समीक्षा अधिकारी आदि परीक्षा 2023 का विज्ञापन शीघ्र ही जारी किया जाना है। दोस्तों, बहुत बड़ी खुशखबरी है जो आप लोग तैयारी में लगे हुए हैं कि समीक्षा अधिकारी की जो वैकेंसी है वो कभी भी आ सकती है, जिसमें आवेदन करने हेतु O T R one time registration की प्रक्रिया पूर्ण करके O T R number प्राप्त करना अनिवार्य है। आयोग द्वारा विज्ञापित किसी पद पर आवेदन करने से पूर्व आयोग की वेबसाइट जो यहाँ पर दी गई है पर O T R प्रक्रिया पूर्ण करके O T R number प्राप्त किया जा सकता है। वर्तमान में आयोग की वेबसाइट पर O T R one time password प्रक्रिया पूर्ण करके O T R number प्राप्त करने की जो दर है दोस्तों बहुत ही कम है। यानी कि वेबसाइट ओपन है, आप यहाँ पर O T R number प्राप्त कर सकते हैं, लेकिन वर्तमान समय में बहुत ही कम ऐसे विद्यार्थी हैं जो इसके तहत O T R number प्राप्त कर रहे हैं। तो यहाँ पर पॉइंट टू भी लिखा गया है, इस पॉइंट को भी आप लोग ध्यान से समझिएगा कि यहाँ पर क्या कहा जा रहा है। तो पॉइंट टू में कहा गया है कि समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी पद पर अधिकांश प्रतियोगी छात्रों द्वारा आवेदन किया जाता है। दोस्तों, जब वैकेंसीज आती हैं तो बहुत सारे विद्यार्थी हैं, बहुत सारे स्टूडेंट हैं जो आवेदन करते हैं। उक्त पद के विज्ञापन के पूर्व O T R number प्राप्त ना करने के कारण आवेदन तो आप लोग करते हो, लेकिन उसके पहले जब आप O T R number प्राप्त नहीं करते हो तो क्या समस्याएं आती हैं कि वेबसाइट पर सर्वर डाउन या हैवी ट्रैफिक। दोस्तों, होता क्या है, जब कोई वैकेंसी आती है तो जो सर्वर होता है वो कभी-कभी डाउन हो जाता है या उस पर हैवी ट्रैफिक हो जाता है, बहुत सारे बच्चे फॉर्म नहीं भर पाते हैं, आदि कठिनाइयाँ आ सकती हैं। उक्त कठिनाइयों के दृष्टिगत अभ्यर्थियों को सलाह दी जाती है कि उक्त पद के विज्ञापन से पूर्व, यानी कि जब विज्ञापन इसका आए उसके पहले आपको क्या करना है, O T R प्रक्रिया पूर्ण करके O T R number प्राप्त करना है, ठीक, अनिवार्य रूप से, जिससे विज्ञापन जारी होने के पश्चात ऑनलाइन आवेदन करने में कोई कठिनाई ना आए। कहने का मतलब ये, अगर आप पहले से O T R number प्राप्त कर लेंगे तो जब ऑनलाइन आवेदन होने लगेगा तब आपको कोई भी समस्या नहीं आएगी। अदरवाइज अगर सर्वर डाउन होता है या हैवी ट्रैफिक होता है तो आपको समस्याएं हो सकती हैं। तीसरा और सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट दोस्तों क्या लिखा गया है कि उपरोक्त प्रक्रिया से O T R number प्राप्त न करने की स्थिति में उक्त पद हेतु जारी विज्ञापन के सापेक्ष ऑनलाइन आवेदन न कर पाने का संपूर्ण दायित्व अभ्यर्थी का होगा। अगर आपने O.T.R Number प्राप्त नहीं किया है और किसी कारणवश आप आवेदन करने से वंचित रह जाते हैं तो संपूर्ण जो उत्तरदायित्व होगा दोस्तों आपका होगा। इसमें किसी भी प्रकार से ये विभाग कुछ नहीं कर पाएगा। तो आपको करना क्या है, फटाफट आपको O.T.R Number प्राप्त कर लेना ऑनलाइन। इसको आप खुद भी प्राप्त कर सकते हैं, नहीं तो अपने नज़दीकी साइबर कैफ़े पर जा करके आप O.T.R Number प्राप्त कर सकते हैं, ताकि जब आप विज्ञापन आए समीक्षा अधिकारी का तो आपको ऑनलाइन आवेदन करने में कोई भी कठिनाई ना हो। तो दोस्तों एक महत्वपूर्ण जानकारी थी, इसको और भी विद्यार्थियों तक शेयर करिएगा। ये वीडियो आपको कैसा लगा ज़रूर बताइएगा और हमारे चैनल न्यू Heaven Classes को सब्सक्राइब करिएगा। फिर मिलेंगे दोस्तों किसी और वीडियो में किसी एक महत्वपूर्ण टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।